सभी योग पथिकों को, योग जिज्ञासुओं को, योग प्रेमियों को मेरा नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही अच्छी जानकारी जानेंगे। तो देखिए, जैसे हमने पहले जाना था, एक स्किल सब्जेक्ट है 841 जिसका कोड है और जो प्लस वन टू में सीबीएसई में पढ़ाया जाता है। ऐसे ही एक कोड है जो NIOS यानी national institute of open schooling के तहत पढ़ाया जाता है। तो देखिए, इसकी संपूर्ण जानकारी आज हम जान लेते हैं। तो देखिए, ओपन बेसिक एजुकेशन जो है उसके तहत यानी मुक्त बेसिक जो शिक्षा कार्यक्रम है उसके तहत भारतीय जो ज्ञान परंपरा है, इंडियन नॉलेज ट्रेडिशन जो है, उसके अंतर्गत योग विषय को पढ़ाया जाता है। तो देखिए, जो NIOS जो है, national institute of open schooling यानी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा जो संस्थान है, ये विश्व का सबसे बड़ा ओपन स्कूलिंग संस्थान है जो उन्नीस सौ नवासी में बना था। और यह प्राथमिक शिक्षा यानी प्राइमरी एजुकेशन से लेकर सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी एजुकेशन के बीच दूरस्थ जो शिक्षा होती है, डिस्टेंस जो एजुकेशन होती है, या मुक्त मुक्त जो शिक्षा होती है यानी ओपन स्कूलिंग जो होती है, उसका एक कार्यक्रम है। यानी आपने देखा होगा जैसे बच्चे पढ़ते थे ना, पहले डिस्टेंस से एमए करते थे, बीए करते थे, ऐसे ही स्कूल स्तर पर अगर आप किसी क्लास में पढ़ना चाहते हैं डिस्टेंस से, तो उसमें NIOS बोर्ड अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और ये भारत सरकार का कार्यक्रम था, उन्नीस सौ नवासी में इसे शुरू किया गया था और ये दुनिया का सबसे बड़ा ओपन स्कूलिंग बोर्ड है, जिसके तहत आठवीं दसवीं भी सुना होगा कि मैंने ओपन बोर्ड से आठवीं की है, मैंने ओपन बोर्ड से दसवीं कक्षा की है, मैंने ओपन बोर्ड से बारहवीं की पढ़ाई की है। तो ओपन बोर्ड से ही आप पहली क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक की पढ़ाई कर सकते हैं। तो ओपन स्कूलिंग में आप जो भी व्यवसायिक कोर्सेज होते हैं, जो भी टेक्निकल कोर्सेज होते हैं या वोकेशनल कोर्सेज हैं, स्किल कोर्सेज हैं, वो भी आजकल पढ़ाए जाते हैं। तो देखिए, आपके स्क्रीन पर सामने है, और अभी तक जो मैंने एनालिसिस किया है, मैंने समझा है, मैंने पढ़ा है। देखिए, इसमें क्या है कि लेवल बनाए गए हैं, यानी पहली कक्षा से लेकर तीसरी कक्षा तक का जो लेवल है वो लेवल ए है, यानी जिसे स्तर क कहा गया है, जो एक तरफ आप स्क्रीन पे देख भी पा रहे हैं, यानी ये जो स्तर क है ये देख रहे हैं आप, और इधर ए लिखा हुआ है। तो ये कोड वन फोर्टी सेवन तो है ही, जिसमें भारतीय जो ज्ञान परंपरा है, इंडियन नॉलेज जो ट्रेडिशन है, उसके तहत योग को पढ़ाया जाता है, जिसका कोड 147 है। अब मैं बात करूं सतर यानी लेवल ए, तो लेवल ए में सिर्फ फर्स्ट टू थर्ड क्लास तक की पढ़ाई होती है, यानी लेवल ए का जो सिलेबस है योग का, उसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्लास के बच्चे ही होते हैं। और लेवल जो ख है, यानी जो सतर ख है, उसमें लेवल जो ख है यानी लेवल जो बी है, उसमें फोर्थ और फिफ्थ क्लास को ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। ऐसे ही जो सतर ग है यानी लेवल सी है, उसमें सिक्स, सेवन्थ और आठवीं क्लास शामिल होती हैं, यानी सी वन फोर्टी सेवन कोड पढ़ाया जाता है। तो जैसे हम बात करें, ये कोड आप देख पा रहे हैं, ए जो है, ए वन फोर्टी सेवन अगर लिखा हुआ है तो इसका मतलब आप ये समझेंगे कि थर्ड क्लास तक ये पढ़ाया जाता है। सिलेबस हम चर्चा करेंगे आगे। ऐसे ही अगर यहाँ पर बी वन फोर्टी सेवन, अगर यहाँ पर बी लिखा होता, बी के साथ वन फोर्टी सेवन यानी फोर्थ और फिफ्थ क्लास के लिए होता तो लेवल बी कहलाता। और अगर यहाँ पर सी लिखा होता, सी वन फोर्टी सेवन, तो इसका मतलब क्या है कि आपको सिक्स, सेवन्थ और 8th में ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, आगे हम देखते हैं इसके सिलेबस को भी हम एनालिसिस करेंगे। तो देखिए आप देख पा रहे हैं बेसिक शिक्षा कार्यक्रम जो है ये और भारतीय ज्ञान परंपरा के तहत है, और इसका कोड क्या है, इसका स्तर क्या है, ए वन फोर्टी सेवन है ना, सतर के कक्षा तीन के समतुल्य, यानी कक्षा जो थर्ड है, क्लास जो थर्ड है उसके समरूप है, उसके समतुल्य है, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड के लिए ये जो सिलेबस है लेवल ए का वो पढ़ाया जाता है। ठीक है, तो देखिए इसका सिलेबस क्या होता है वो भी हम जानेंगे। इसमें समिति भी दी गई है, कौन इस समिति सलाहकार समिति में रहे हैं, कौन पाठ्यचर्या समिति में रहे हैं, है ना। डॉक्टर एच आर नागेंद्र जी प्रमुख हैं जो कुलपति हैं एस व्यासा यूनिवर्सिटी से, स्वामी पूज्य स्वामी रामदेव जी हैं, श्री गोविंद गिरी जी महाराज हैं, श्री रवि तुमुल तुमुलूरी जी हैं, है ना, भारतीय योग संगठन नई दिल्ली से, स्वामी आत्मप्रियानंद जी हैं, डॉक्टर रविंद्र मूले हैं, डॉक्टर रामनारायण मीना हैं, डॉक्टर रामचंद्र भट्ट, श्री मुकुल कंटकर हैं और श्री विवेक सिंह। और इसमें लेखन में जो सहयोग सहयोग किया है वो श्री नवीन कुमार हैं, योग प्रशिक्षक S U S I university Bangalore से। सुश्री आशीष आशिमा आद्य मोहंती है, ये भी बेंगलोर से हैं। और पाठ लेखक का जो कार्य है वो डॉक्टर करुण नागराजन जी ने देखा है, जो एस एस बेंगलोर से ही। और डॉक्टर राम नारायण मीना जी हैं, सहायक निदेशक हैं शैक्षिक विभाग के राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान के। संपादन का जो काम है वो डॉक्टर स्वरूप शर्मा, जो जैन जैन विश्वविद्यालय से हैं, और डॉक्टर एम जयश्रामन हैं कृष्णमाचार्य योग मंदिर से। और अनुवादक जो रहे हैं डॉक्टर राम नाम नारायण मीना जी हैं और डॉक्टर विवेक सिंह जी रहे हैं। पाठ्यक्रम समन्वय जो कोऑर्डिनेटर रहे हैं वो डॉक्टर राम नारायण राम नारायण मीना जी और विवेक सिंह जी रहे हैं और D T P D T P रहे हैं कुलदीप सिंह। तो देखिए इसमें प्रिय विद्यार्थियों के बारे में दो बातें कही गई हैं यहाँ पर। मुक्त बेसिक शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में प्राथमिक तथा उच्च प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने हेतु विद्यालय शिक्षा के एक, एक विकल्प के रूप में हुई थी। यह तीन स्तरों स्तर के कक्षा तीन के समतुल्य सतर्क है यानी लेवल बी जो है कक्षा पाँच के समतुल्य और सतर्क है कक्षा आठ के समतुल्य शिक्षा प्रदान करता है। तो मुक्त बेसिक शिक्षा कार्यक्रम को भारत सरकार द्वारा आगे की पढ़ाई एवं रोजगार के लिए औपचारिक शिक्षा के समकक्ष की मान्यता प्रदान की गई है। ऐसा नहीं है कि कोई बच्चा रेगुलर पढ़े और कोई इस तरह से नेशनल ओपन स्कूल से पढ़े तो दोनों में कोई भेदभाव होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए इसमें ये स्पष्ट लिखा गया है, योग का महत्व लिखा गया है, पाँच हज़ार साल पुराना बताया गया है। और देखिए इस यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है, इस पुस्तक में बारह पाठ हैं जो तीन भागों कक्षा वन, टू और थ्री में विभाजित हैं। आपके अध्ययन में हुई प्रगति को जांचने के लिए पाठगत प्रश्न उत्तर दिए गए हैं, है ना। ये संपूर्ण जानकारी इसमें दी गई है। अपने पाठ कैसे पढ़ें, तो योग सतर्क में देखो इसमें स्पष्ट लिखा गया पाठ का शीर्षक क्या है, उसकी भूमिका क्या है, उसके उद्देश्य क्या है, पाठ के प्रश्न क्या होते हैं ना लेसन के, फिर आपने क्या सीखा है, और पाठ के बाद में पाठांत प्रश्न जो होते हैं, फिर उत्तरमाला होती है, है ना, ये सब दिया गया है। तो देखिए विषय सूची को जान लेते हैं। जो कक्षा पहली है, फ़र्स्ट क्लास जो होती है, है ना, उसमें तीन पाठ हैं सिर्फ। टोटल कितने पाठ हैं देखिए इसमें टोटल बारह पाठ हैं और पहली जो कक्षा है उसमें सिर्फ तीन पाठ हैं। तो देखिए जो फर्स्ट लेसन है वो श्वासों का अभ्यास है सिर्फ, ठीक है, श्वासों का अभ्यास मतलब छोटी छोटी क्रियाएं करवाई जाती हैं ताकि बच्चे का श्वसन जो है, ब्रीदिंग जो है वो ठीक रहे। दूसरा जो पाठ है, दूसरा जो लेसन है वो योगिक सूक्ष्म व्यायाम का परिचय है। अब बहुत से लोग ये प्रश्न करते थे कि बच्चे को कब योग शुरू कराएं सर, पाँच साल के बच्चे को कराएं या नहीं कराएं, है ना। आ, कोई कहता था दस साल के बच्चे को योग शुरू कराना चाहिए, कोई कहता था आठ साल के। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट से लिखा गया है और ये भी आ, वो भी ओपन स्कूलिंग में तो फ़र्स्ट क्लास में बच्चा कितने साल का होता है? छः साल का होता है, यानी पाँच साल का पूरा हो जाता है, छठी साल में वो आ जाता है। तो देखिए उस समय भी लिखा गया स्पष्ट कि योगिक सूक्ष्म व्यायाम का अभ्यास आप करा सकते हैं, ऐसा मैंने एक वीडियो में बताया भी था कि योग का मतलब सिर्फ़ आसन ना समझा जाए, योग में बहुत सारी क्रियाएँ होती हैं, है ना? तो योग में सूक्ष्म व्यायाम भी आते हैं, तो बच्चों को सूक्ष्म व्यायाम करा सकते हैं हम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। श्वासों का अभ्यास करा सकते हैं, सूक्ष्म व्यायाम करा सकते हैं। और तीसरा क्या है इसमें पाठ? स्थूल व्यायाम, है ना? बच्चा दौड़ तो लेता है ना, हल्का फुल्का जॉगिंग कर लेता है, दौड़ लेता है, उछल कूद कर लेता है, जंपिंग कर लेता है, है ना? अलग अलग तरह से जंपिंग करता है बच्चा, जैसे मेंढक कूद है, है ना, फ्रॉक फ्रॉक जंप कहते हैं जिसे, इस तरह से कैट वॉक है, कई चीज़ें होती हैं जो स्थूल सूक्ष्म व्यायाम में, स्थूल व्यायाम में आती हैं। कक्षा सेकंड के लिए क्या सिलेबस है? सूर्य नमस्कार है, क्योंकि सेकंड क्लास का बच्चा लगभग कितने साल का हो जाता है? आठ साल के आसपास आ जाता है बच्चा, सात आठ साल का, तो उसमें सूर्य नमस्कार करा सकते हैं, ज़्यादा राउंड ना कराएं, हल्का बेंडिंग के साथ करा सकते हैं। आसन वन, आसन टू, हल्के आसन करा सकते हैं। और नेति ज्योति सुधार के लिए योग, ताकि उन बच्चों की रोशनी बरकरार रहे, है ना। कक्षा थ्री जो है, तीसरी जो कक्षा है, मूल क्रिया और प्राणायाम। देखिए मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि NIOS जो है, यानी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान है, इसमें जो सिलेबस भी डाला गया है वो तीनों लैंग्वेज में डाला गया है, हिंदी में भी है, अंग्रेजी में भी है और संस्कृत में भी है। ऐसा मैंने पहली बार देखा है कि तीनों भाषाओं में सिलेबस को डाला गया हो, हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी। तो नेशनल ओपन जो स्कूल है उसका जो सिलेबस है योग का, वो तीनों लैंग्वेज में डाला गया है वेबसाइट के ऊपर। देखिए कक्षा जो तीसरी है उसमें मूल क्रिया और प्राणायाम है ना, सबसे पहला जो लेसन है इसका आठवां लेसन इसमें बताया गया है, क्योंकि बच्चा पहले वो लेसन तो पढ़ के आ ही चुका है, है ना। तो उसके बाद बच्चा तीसरी में आ गया है तो उसको लगभग यहाँ पर बच्चा आठ साल का पूरा हो चुका होता है, उसको मूल क्रिया और प्राणायाम करवाया जाता है, आवाज़ नियंत्रण हेतु योग अभ्यास करवाए जाते हैं और पतंजलि योग सूत्र और हठ प्रदीप हठ योग प्रदीपिका है उसके मुख्य मुख्य जो बातें हैं वो पढ़ाई जाती हैं, यम नियम पढ़ाया जाता है और क्रीड़ा योग की जानकारी दी जाती है। तो चलिए अब हम एक सैंपल पेपर भी देख लेते हैं, है ना, कितने नंबर का पेपर आता है, कैसे आता है, वो भी हम देख लेते हैं। ये देखिए, क्वेश्चन पेपर डिजाइन, तो देखिए इसमें सब्जेक्ट योग कोड आपके सामने ए वन फोर्टी सेवन यानी सतर्क है, मार्क्स सौ और, अ, क्लास लेवल ए यानी जो तीनों कक्षाएं हैं यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसका जो सिलेबस का पैटर्न है और क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न है वो लगभग सेम है और तीन घंटे का ये एग्जाम ड्यूरेशन है। तो इसके अंतर्गत क्या दिया गया है देखिए आप, इसमें स्पष्ट दिया गया नॉलेज जो है यानी जो ज्ञान है वो 45 मार्क्स का है, अंडरस्टैंडिंग जो समझ है वो 40 मार्क्स की है और एप्लीकेशन स्किल जो है यानी आपके जो व्यवहारिक कौशल हैं वो 15 मार्क्स के हैं। तो ऐसे टोटल कितने मार्क्स के हो गए, 100 मार्क्स हो गया। ठीक है, आगे हम देखते हैं। देखिए आगे weightage of form of questions, इसमें देखिए जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपको देखना है। लॉन्ग आंसर टाइप छः मार्क्स के आएंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस चार रहेंगे यानी टोटल चौबीस मार्क्स के रहेंगे। शॉर्ट आंसर्स वन कितने मार्क्स के रहेंगे, चार मार्क्स के रहेंगे, आठ क्वेश्चन रहेंगे तो आठ चौका बत्तीस मार्क्स रहेंगे टोटल। ठीक है, शॉर्ट आंसर टू वो दो क्वेश्चन रहेंगे, दो मार्क्स के रहेंगे, सात क्वेश्चन रहेंगे, टोटल फोर्टीन मार्क्स के रहेंगे। ठीक है, फिर वेरी शॉर्ट आंसर वो कितने रहेंगे, इसमें देखिए तीन पार्ट हैं यानी टेन एमसीक्यू मिलेंगे, मल्टीपल चॉइस मिलेंगे यानी प्रत्येक क्वेश्चन के चार ऑप्शन मिलेंगे, फिर वो फिल इन द ब्लैंक्स मिलेंगे जो खालिस्तान आप भरते थे बचपन में, और फिर द, दस क्वेश्चन मिलेंगे मिलेंगे वन सेंटेंस के यानी एक वाक्य में उत्तर देना है ना, जैसे योग का पिता पिता में किसे कहा जाता है ऐसे। तो टोटल ये कितने मार्क्स के हो गए, थर्टी मार्क्स के हो गए ना, MCQ, fill in the blanks और वन सेंटेंस। तो टोटल ये जब जोड़ते हैं हम तो हंड्रेड मार्क्स बनते हैं। तो देखिए कंटेंट एरिया क्या है, क्लास फर्स्ट के लिए ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस हैं, इंट्रोडक्शन ऑफ योगिक सूक्ष्म व्यायाम है और स्थूल व्यायाम है, यही है। सेकंड क्लास में सूर्य नमस्कार, आसन वन, आसन टू, योग for eye sight improvement. Class eighth के लिए बेसिक क्रिया and pranayama, yogic practices for voice culture, Patanjali Yoga Sutra and Hatha Yoga Pradipika, Yama and Niyama, क्रीड़ा योग, ये टोटल है। अब देखिए डिफिकल्टी लेवल भी बताया गया कि क्वेश्चन पेपर जो है वो कैसा बनाना है। तो इसमें स्पष्ट लिखा गया डिफिकल्टी लेवल 25 मार्क्स रहेगा यानी 25 मार्क्स के आप कठिन बना सकते हैं। एवरेज 50 मार्क्स होना चाहिए, इजी जो है वो 25 मार्क्स का होना चाहिए, टोटल 100 मार्क्स का हो गया है। ठीक है।
इसके बाद अगर हम बात करें, ये देखिए ओ बी ई भारतीय ज्ञान परंपरा, यानी इंडियन नॉलेज ट्रेडिशन में सैंपल क्वेश्चन पेपर जो है यो योग का है, लेवल ए है, ठीक है। इसमें हंड्रेड मार्क्स का है, इंस्ट्रक्शन इसमें दी गई है, टाइम तीन घंटे दिया गया है, इंस्ट्रक्शन क्या दी गई है आप पढ़ लीजिए। द क्वेश्चन पेपर है ट्वेंटी टू क्वेश्चन, यानी कुल क्वेश्चन कितने होंगे, बाईस क्वेश्चन होंगे। सभी क्वेश्चन क्या है, कंपलसरी हैं। एक से दस तक क्वेश्चन एक जो है उसके तीन पार्ट हमने पहले पढ़ लिए हैं। तो एक पार्ट में मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन आते हैं, दूसरे पार्ट में फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं। ये देखिए मल्टीपल चॉइस हैं, फिल इन द ब्लैंक्स हैं, है ना। और फिर तीसरे में वन मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है। इसके बाद अगर मैं चर्चा करूं तो क्वेश्चन तीन से दस तक very short answer type question होते हैं, प्रत्येक एक मार्क्स का होता है, ये हमने पढ़ लिया पहले स्कीम में। फिर ऐसे क्वेश्चन फोर टू टेन होते हैं, टू मार्क्स के होते हैं। Question eleven to eighteen four marks के होते हैं, nineteen to twenty two four question जो होते हैं सिक्स मार्क्स के होते हैं। अब देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके सामने है। आपका बच्चा पास में बैठा हो तो उसको भी आप ये पूछिए कि answer the following by choosing correct one of from the given options. तो है सबसे पहले breathing includes the action, breathing में इंक्लूड होता है एक्शन, कौन सा? रनिंग, सिटिंग, स्लीपिंग, इनहेलिंग। तो इनहेलिंग होता है, एक जेल होता है ना, श्वास को लेना छोड़ना, तो ये बच्चा बता सकता है, ठीक है। आप अपने बच्चे को पास में बैठा लीजिए, उससे पूछिए, फिर मुझे बताना कि आपके बच्चे ने कितने क्वेश्चन ठीक किए हैं, ठीक है। आप ये बताना इन दस क्वेश्चंस में से कितने ठीक किए आपके बच्चे ने। दूसरा question, which one is not a part of सूक्ष्म व्यायाम, इनमें से कौन सा सूक्ष्म व्यायाम का पार्ट नहीं है? जीभ, गर्दन, कंधे, नी। तो स्पष्ट है, आप पूछ लीजिए अपने बच्चे से, तो जीभ का सूक्ष्म व्यायाम नहीं दे रखा है। Wrist rotation is part of which व्यायाम, या आपकी जो कमर है, सॉरी कलाई जो है वो किसका पार्ट नहीं है? ताड़ासन का, स्थितली ताड़ासना, सूक्ष्म व्यायाम का, दंडासना। तो कलाई का जो रोटेशन है इज पार्ट ऑफ विच व्यायाम, कौन से व्यायाम का पार्ट है? तो सूक्ष्म व्यायाम का पार्ट है, क्लियर है, ताड़ासन तो हो ही नहीं सकता। तो देखिए यहाँ पर नोट दिया गया है कि the sample question paper has been developed on the basis of wall self learning material S L M and however the exam for level A will be conducted from the class third part. यानी देखिए यहाँ पर स्पष्ट कर दिया गया है कि जो परीक्षा है वो तीसरी क्लास के लिए आयोजित की जाएगी, फर्स्ट सेकंड के लिए कक्षा आ, मतलब पेपर नहीं होगा, वो उनका प्रैक्टिकल ही होगा, है ना।
Fourth question, what is the sthiti position of ankle stitch breathing, how many stages are there in eye relaxation, which one is not a plumbing stage in eye relaxation, which one is not a step in eye exercise. यानी देखिए ये सारे क्वेश्चंस हैं, ये आपको हिंदी में भी अवेलेबल होंगे अगर बच्चा हिंदी जानता है, क्योंकि फ़र्स्ट क्लास के बच्चा नहीं पढ़ सकता है हिंदी अंग्रेजी ज़्यादा, तो इसलिए उसका पेपर नहीं होता है, थर्ड क्लास से पेपर होता है। अगला question, what is the what is the first step of Ashtanga yoga, how many yamas are there, है ना, ये सब तरह के क्वेश्चंस हैं। संतोष का क्या अर्थ होता है, ये फिल इन द ब्लैंक्स आ गए। Exhalation in Khalistan, release the strain of jogging and jumping. Surya Namaskar और sun salutation is a sequence of Khalistan yoga poses, कितने योगा पोजीज होते हैं, तो आप अपने बच्चे से पूछिए सारे क्वेश्चंस। फिर दस फिल इन द ब्लैंक्स में बच्चा कितना उत्तर देता है, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। पहले जो मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन थे दस, उनमें बच्चे ने कितने उत्तर दिए, फिल इन द ब्लैंक्स में बच्चे ने कितने उत्तर दिए, आप मुझे ज़रूर बताना। और वन वर्ड वाले में बच्चे ने कितने उत्तर दिए ये भी बताना है। देखिए ये भी आसान ही है। तीसरा क्वेश्चन जो है उसके दस पार्ट हैं, दस भाग हैं। Name a eye relaxation technique, eye relaxation जो टेक्निक है उसका आपको नाम बताना है। How many kriyas are there which helps to cleanse various internal organs, तो इंटरनल ऑर्गन्स को शुद्ध करने के लिए कितनी क्रियाएं होती हैं। What does it means by kriya in Sanskrit, right name of kriya, क्रियाओं के नाम लिखो, क्रिया का क्या अर्थ होता है संस्कृत में। Which pranayama is known as anulom and vilom, है ना, अनुलोम विलोम कौन सा प्राणायाम है। How many vrittis are there according to Yoga Sutra, what is the definition of yoga according to Yoga Sutra, write a cause of pain according to Yoga Sutra, what is the dharana, धारणा क्या है। फिर आगे क्वेश्चन चार जो दो दो मार्क्स के हैं, what is jogging, what is concept behind the Surya Namaskar, what is the Makarasana, ये सब देखिए आप। What is ahimsa, what the type of asanas, फिर ये दो चार चार नंबर के क्वेश्चंस आ गए हैं। What are the type of asanas, how does Tadasana is beneficial, Tadasana के लाभ आपको लिखने हैं, है ना। Write the steps for tongue rotation, tongue rotation के स्टेप्स आपको लिखने हैं। टंग ट्विस्टिंग के स्टेप्स आपको लिखने हैं, बेनिफिट बताना है, नियम क्या है, भासमसुरा कौन है उसके बारे में आपको बताना है। ये छः छः मार्क्स के क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन सारे कंपलसरी हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें देखिए उत्तर दिया गया है, फर्स्ट का ए है, बी है, ये सारे उत्तर दिए गए हैं, ठीक है।
फिर आप बच्चे को ये दिखा सकते हैं आप। ये सभी क्वेश्चंस के उत्तर भी दिए गए हैं। There are four types of asanas, है ना, standing asana, sitting asana, prone asana, पेट के बल लेट के, स्पाइन पोजीशन, कमर के बल लेट के। ये देखिए बेनिफिट्स, सभी जो क्वेश्चंस हैं उनके फिर बाद में उत्तर भी दिए गए हैं। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि क्वेश्चन जो पेपर है वो हिंदी में भी आता है, अंग्रेजी में भी आता है और संस्कृत में भी आता है। तो योगियों के लिए खुशी की बात है कि अपन जो स्कूल एजुकेशन है उसमें भी सब्जेक्ट को अडॉप्ट किया गया है, उसको पढ़ाया जाता है। और काफ़ी जो स्कूल हैं सीबीएसई, उनमें जो बच्चे वीक हैं उनको ओपन स्कूलिंग से पढ़ाया जाता है और फिर बच्चा इस सब्जेक्ट को इजीली अडॉप्ट कर सकता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आपके मन में कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, कोई सजेशन हो, कोई सुझाव हो तो निसंदेह निसंदेह निसंकोच आप मुझे बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आप सबका धन्यवाद।